Hello friends, myself Mohammad Saif, welcome back to my channel it's time to knowing car. तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताने वाला हूं कैसे हम कनेक्ट करते हैं Bluetooth maruti suzuki baleno के ZETA वेरिएंट में। जी हाँ फ्रेंड्स, ये है baleno, जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये न्यू जनरेशन baleno है और ये है इस कार का इंस्ट्रूमेंट पैनल, कुछ इस तरीके का दिखता है आपका न्यू baleno में। तो सबसे पहले देख सकते हैं आप यहाँ पे पेयर डिवाइस का ऑप्शन आ रहा है। इस तरीके का कुछ इंटरफेस आपका होम पेज पे ही रहेगा, जैसा कि आप देख सकते हैं ये होम पेज है और यहाँ पे आपको पेयर डिवाइस पे क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो ये यहाँ पे देखिए जो पहले से कनेक्ट रहेंगे उनका ऑप्शन आ जाएगा। अगर आपको उसको डिलीट करना है तो यहाँ से आप डिलीट भी कर सकते हैं, जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ से आप इसको डिलीट कर सकते हैं। Do you want to unpair, yes, ये आपका डिलीट हो गया। इस तरीके से डिलीट करते हैं, क्योंकि मुझे कमेंट्स आते हैं कि डिलीट इसको कैसे करें, तो इस तरीके से आप डिलीट कर सकते हैं। अब यहाँ से आप देख सकते हैं यहाँ पे प्लस का आइकन दिख रहा होगा आपको, सिंपली इसको आपको टैप करना है और ये पेयर फ्रॉम फ़ोन। अब आप अपने फ़ोन को जो है ऑन कर लें, जो आपका फ़ोन का Bluetooth है, मैंने अभी ऑन नहीं किया हुआ है। ये मेरा फ़ोन है और ये मैंने Bluetooth को ऑन कर लिया और यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑन करते ही कितनी स्पीड से इस इंफोटेनमेंट सिस्टम ने सर्च कर लिया Oppo A55। तो सिंपली आपको यहीं से क्लिक कर देना, यहाँ से आपको इस पर जब क्लिक करेंगे तो ये सारे ऑप्शन ओपन होके आ गए। Phone, music, smart play pro, smart play pro sync, ये सारी चीज़ें जो हैं आपकी ऑन है। यहाँ से कुछ चीज़ आप अगर नहीं शेयर करना चाहते हैं इसके साथ तो यहाँ से आप इसको ऑफ भी कर सकते हैं। यहाँ से सब कुछ ऑन ही रहने दीजिए, जैसे कि आपकी सारी चीज़ें एक बार में पेयर हो जाए। तो यहाँ से आप पेयर पे क्लिक कर दीजिए, कुछ टाइम लेता है ये और पेयर हो जाता है। फ़ोन पे एक नोटिफिकेशन जाती है अलाउ करने के लिए, तो यहाँ पे पेयर का ऑप्शन दे रहा है, पेयर कर दीजिए। और यहाँ पे भी आपको ये शो कर रहा है, यहाँ से यस कर दीजिए नोटिफिकेशन को। अब connecting to Oppo A55, यहाँ से देखिए आपको ऑथराइज़ करने के लिए एक नोटिफिकेशन आएगा, आपको ऑथराइज़ करना होगा। फिर एक नोटिफिकेशन आया मैसेज एक्सेस रिक्वेस्ट, इसको आपको ओके कर देना है। और यहाँ देख सकते हैं आप सारी चीज़ें यहाँ पे ऑन हो गई है। और इस तरीके से देखिए ये आपका पूरी तरीके से क्लोज़ हो गया है। और यहाँ पे आप ये आपकी लिस्ट आ गई फ़ोन की, यहाँ से आप होम पेज पे चले जाएंगे और यहाँ से आपको कॉल वगैरह जो भी है यहाँ से आप कॉल कर सकते हैं, यहाँ से आप नंबर टाइप कर सकते हैं, ये आपका कनेक्ट हो चुका है। यहाँ पे आप देख सकते हैं Bluetooth का सिंबल बन चुका है और यहाँ पे आपका टावर का सिग्नल है, यहाँ पे बैटरी का लेवल है। तो इस तरीके से हम कनेक्ट करते हैं Bluetooth. अगर आपको कोई दिक्कत हो रही है Bluetooth कनेक्ट करने के बाद भी अगर आपका सॉन्ग प्ले नहीं हो रहा है तो यहाँ से आपको दो तीन बार मोड का बटन ज़रूर दबा लें, क्योंकि जब जब आप मोड का बटन यहाँ पे दबाएंगे, प्रेस करेंगे, जैसा कि आप ये देख पा रहे हैं मोड का बटन जब जब आप प्रेस करेंगे तो यहाँ पे ये सिंबल आपका चेंज होता रहेगा, F M, A M, D R M. उसके बाद आपका जो है ये Bluetooth का आएगा। तो तीन चार बार मोड के बटन को प्रेस कर लें तो यहाँ पे खुद ही Bluetooth का सिंबल आ जाएगा। तो कनेक्ट करने के बाद भी अगर आपका सॉन्ग प्ले नहीं हो रहा है तो आप मोड को ज़रूर चेंज कर लें। अगर आप मोड चेंज कर लेंगे तो आपका सॉन्ग प्ले होने लगेगा। तो इस तरीके से हम कनेक्ट करते हैं Bluetooth मारुति सुजुकी की Baleno में। तो आप इस वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, पसंद आया हो तो, और अपने दोस्तों को भी बताएं इस चीज़ के बारे में। तो कैसा लगा वीडियो कमेंट में बताएं। Thank you.